जंग से जोड़ी बड़ी खबर इस वक्त के इसराइल के साथ युद्ध के बीच हिजबुल्ला नेता हसन नस्रल्ला आज अपने समर्थकों को अब संबोधित भी करने वाला है अलजजीरा की रिपोर्ट के मताबिक आरब लीग और अस्लामिक सहयोग संगचन के नेता सौधी आरब में बैचक करेंगे और वहीं लेबनान में हिजबुल्ला के प्रमुक हसन नस्रल्ला के भाशन की आशंकाईन है और इस भाशन से पहले ही हिजबुल्ला ने एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें नस्रल्ला की स्पीच का कुछ अंश भी है और हिजबुल्ला के इसराइल पर हमले की तस्वीरे भी जारी की आपको बता दे आज 22 मुस्लिम देशों की बैच कहुने वाली है और उससे पहले इस तरह का वीडियो जारी किया गया है आशंका जताई जा रही है कि नस्रल्ला आज भारती समया नुसार लगभग शाम के साड़े च्छे बजे स्पीच दे सकता है आप ताना आप अजू को आपा लारती से खेता है भारती सर्स्वाब लाहा कर दोहस्वाब लगद अर्शना इस वालाव जिए कर दिक दे सकता है अर्शाह अर्मणाभार perfectly गेंगा मbbeनाफिल फरह के मुंदिजा घुल्स मुखनीन ड्रहर कोफ़िन। ओपरेशन अल-घ्था की किसम नहीं जीदेगा इज्रीयार। हमास के पास हारने को कुछ नहीं बचा है जीत के अलावा इस्रेल के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा है साथ अक्टूबर को जब हमास के हमले के बाद से एक महीने से ज़्यादा की जंग हो चुकी है लेकिन अभी तक हमास के 45,000 लड़ाकों को इस्रेली से इनास सफाया नहीं कर पाई है एक महीने से ज़्यादा की जंग में 40,000 के करीब घाजा में इमारतें तबाह हो चुकी है लेकिन हमास फिर भी जंग कर रहा है इस्रेल की वार कैबिनेट के दावों के मताबिक 5000 से ज़्यादा हमास के लड़ाके मारे जा चुके है लेकिन उसके बावजूद हमास लगातार उत्तरी गाजा में इस्रेली सीना और उसके टैंकों पर चम कर हमले कर रहा है आखिर हमास के हमले रुक क्यों नहीं रहे हैं लेबनन की राजधानी बेरूट में बैचा हमास का प्रवक्ता अब्बू उबैदा दंके की चोट पर कह रहा है कि आपरेशन अल अक्सा की कसम नहीं जीदेगा इस्रेल इन आपर मेद रहा हमालीात द्दाओअ इस्रेल इन अमलियातिन अदिफाओ cyclist इन ज्युपा इस्तियल ज्युपव्पते लुक कि पर दे सिर धुब Aww श. पुरादा नहीं बारूद है हमास एक महीने से ज्यादा की जंग में हमास ने साबित कर दिया है कि इसरेयल भले हमास से हत्यारों और तक्नीकी मामले में ताकतवर हो लेकिन हमास की लड़ाक उक्षमता कई मौकों पर इसरेयली सेना पर भारी पड़ रही है पहले ही हमास के 70 के करीब टॉप और जूनियर कमांडर गए हो लेकिन अभी भी 300 किलोमेटर की एरिया में पहली हमास की 1300 सुरंगों में 45,000 से ज़्यादा हमास के आदमिधाती लड़ाकें लगातार हमले कर रहे हैं हमास के कई वीडियो में दिखाया गया है कि सुरंगों के जाल से निकलकर हमास के लड़ाकों ने इसरेयली सेना, टैंक और भारी तोब खाने पर रॉकेट से खातर हमले किया है अब आप ये भी जान लीजे कि क्यूं सुरंग युद में हमास के लड़ाकों को महारत हासल है हमास के लड़ाकों के हाथों में इरान के हथियार इसरेयली सेना के लिए काल बन चुके है जरा देखिए हमास की मौजूदा सैन एक्षमता देखें तो उसके पास ज्यादा तर इरान के दिये हथ्यार है इसरेल पर मौजूदा हमले में फजर 3 और फजर 5 रॉकेट का इस्तिमाल किया जा रहा है ये दोनों ही सता से सदा पर मार करने वाली मिसाइले हैं इन में से फजर 3 43 किलोमीटर तक वार कर सकती है जबकि फजर 5 75 किलोमीटर तक तबाही मचा सकती है इरान से हमास को छोटी दूरी तक मार करने वाले रॉकेटों का जखीरा भी मिला है इसके अलाबा हमास हत गोलों और विसफोटकों का जम कर इस्तिमाल कर रहा है आरपीजी से सबसे ज़्यादा हमले सुरंगों से हमास इसरेली सेना पर कर रहा है विसफोटक बेल्ट भी हमास के लड़ाके आई डियफ के खिलाफ जम कर इस्तिमाल कर रहे है जबकि एंटी टैंक मिसाइले हमास का अच्छू कहतियार इस वक्त थाबित हो रही है खिलाल याम अमाजिया अप्बाल आस वाहिल किताब घज्जा बवासित तर्बीद अल्च्छू अल्मुजह अन बुढद वाल्दी नक्षिफ उन दुखूल ही लिखिदमा लिए उल्वल मर्र किलाल हाधी हमास को तीस ग्रे से मार रहा है इसरेल इस्रेली सीना आईटे अपने घाजा में भीशन विनाश लिला चरव पर पहुचा दी है। आईटे अपने लिला चरव पर पहुचा दी है। हमास चक्वाश करना चरवत करें लिला चरव चरवाश पर्कता हमास वा हिं दूस्री दराव हम